आज के लेक्चर में हम लोगों को पढ़ना है equivalent mass concept. देखो इक्विवेलेंट मास में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर आखिर ये चीज क्या है। इस 100 ग्राम में से जितना ग्राम 35.5 ग्राम क्लोरीन से रिएक्ट करेगा या उसे डिस्प्लेस करेगा वो सब्सटेंस का इक्विवेलेंट मास हो जाएगा। तो भैया 100 में से अगर 20 ग्राम मेटल है तो बाकी का 80 क्या है? तो बाकी का 80 है क्लोरीन। हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मोल कॉन्सेप्ट चैप्टर का लेक्चर नंबर 12, जिसमें हम पढ़ेंगे equivalent mass concept. एक बड़ा बेहतरीन टॉपिक है, Neet-Jee क्लास 11 12 सबके लिए जरूरी है। अगर आपने लेक्चर नंबर 1 से लेकर 11 तक नहीं देखा है तो यार एक बार जल्दी से प्लेलिस्ट में जाओ, लेक्चर नंबर 1 से 11 तक देखो, फिर स्टार्ट करते हैं lecture number 12। So let's begin. आज के लेक्चर में हम लोगों को पढ़ना है equivalent mass concept. देखो इक्विवेलेंट मास में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर आखिर ये चीज क्या है। तो इक्विवेलेंट मास का मतलब होता है एक ऐसा मास जिसे तुम इक्वेट कर रहे हो, जिसे तुम इक्वेट कर रहे हो, लेकिन इक्वेट काहे से कर रहे हो? तो ध्यान रखना कुछ चीजों का इक्विवेलेंट मास फिक्स होता है, जैसे 35.5 ग्राम होता है क्लोरीन का, ये बिल्कुल फिक्स है। 8 ग्राम होता है ऑक्सीजन का, ये बिल्कुल फिक्स है। 1.008 ग्राम होता है हाइड्रोजन का, जिसे आप 1 भी मान सकते हो यार, ज्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं। अब क्या होता है, मुझे इक्वेट करना है किसी भी चीज के मास को, इन तीनों में से किसी एक के मास से इक्वेट करना है तो मेरा इक्विवेलेंट मास आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक सब्सटेंस है जिसका टोटल मास है 100 ग्राम। इस 100 ग्राम में से जितना ग्राम 35.5 ग्राम क्लोरीन से रिएक्ट करेगा या उसे डिस्प्लेस करेगा वो सब्सटेंस का इक्विवेलेंट मास हो जाएगा। जितना ग्राम 8 ग्राम ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा या 1.008 ग्राम हाइड्रोजन से रिएक्ट करेगा वही इक्विवेलेंट मास होगा इस सब्सटेंस का। फॉर एग्जाम्पल 100 ग्राम में से सिर्फ 20 ग्राम सब्सटेंस 35.5 ग्राम क्लोरीन से रिएक्ट कर रहा है, तो इस सब्सटेंस का इक्विवेलेंट मास हो गया 20, क्योंकि इतना ही अमाउंट इतने क्लोरीन से रिएक्ट कर रहा है। क्लियर है? 100 ग्राम में से सिर्फ 20 ग्राम सब्सटेंस 8 ग्राम ऑक्सीजन से रिएक्ट कर रहा है या 1 ग्राम हाइड्रोजन से रिएक्ट कर रहा है, तो जितना सब्सटेंस है उसमें से जितना भी अमाउंट 35.5 ग्राम क्लोरीन से रिएक्ट करेगा या फिर 8 ग्राम ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा या 1 ग्राम हाइड्रोजन से रिएक्ट करेगा, वही इस सब्सटेंस का इक्विवेलेंट मास कहलाएगा। तो इसको ऐसे डिफाइन करते हैं, it is the amount of a substance which react directly with 35.5 gram chlorine, 8 gram या फिर और 8 ग्राम ऑक्सीजन और 1.008 ग्राम हाइड्रोजन। तो बच्चों एक बात तो क्लियर हो गई कि इन तीनों से जो भी रिएक्ट करेगा या तीनों में से किसी एक से जो रिएक्ट करेगा वो उसका इक्विवेलेंट मास होगा।
अब क्वेश्चन ये है कि सर इक्विवेलेंट मास निकाले कैसे? तो इसको निकालने का बड़ा सिंपल तरीका है। देखो, इक्विवेलेंट मास जब भी निकालना है तो आपको दिया जाएगा ग्राम एटॉमिक मास या फिर ग्राम मॉलिक्यूलर मास, GMM। अरे मॉलिक्यूलर मास यार, ग्राम में या तो एटॉमिक मास दिया जाएगा या मॉलिक्यूलर मास दिया जाएगा, उसको डिवाइड कर देना x से। ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बता रहा हूं मैं आपको, ऐसा फॉर्मूला बता रहा हूं जिससे आप लोगों के कई डिफरेंट फॉर्मूले भी कवर हो जाएंगे और आपका काम हो जाएगा easy as well as perfect. Divided by x। अब ये x क्या है? तो x का मतलब है वैलेंसी ऑफ आयन, आयन पे जितना भी चार्ज हो। फॉर एग्जाम्पल Al+3, इसके लिए x की वैल्यू कितनी है? 3, क्योंकि चार्ज 3 है। Ca+2, इसके लिए x की वैल्यू कितनी है? तो 2। अगर मैं आपसे बोलूं NaCl, तो आप देख सकते हो NaCl में ना प्लस दिख रहा है ना माइनस दिख रहा है, लेकिन एक बात हम सबको पता है कि भाई NaCl में सोडियम पे +1 होता है, क्लोरीन पे -1 होता है। तो मुझे दोनों का चार्ज नहीं चाहिए, किसी एक का चार्ज चाहिए, और किसी एक का चार्ज लूंगा तो x की वैल्यू 1 आएगी। कभी +1 -1 मत लेना, सिर्फ नंबर लेना, साइन मत लेना। अगर मैं आपसे बोलूं कि CaCl2 में X की वैल्यू कितनी है, तो आप कहोगे कि सर CaCl2 में कैल्शियम पहले लिखा है, जो पहले लिखा होता है उस पर प्लस आता है। कितने प्लस आएंगे? 2 आएंगे, क्योंकि क्लोरीन 2 है, तो X की वैल्यू है 2। तो बच्चों अगर कोई सॉल्ट या आयन है तो उससे तो X निकालना बहुत इजी है, इससे भी ज्यादा इजी बता रहा हूं। देखो, अगर हमारे पास एसिड है तो एसिड में X का मतलब होता है number of replaceable hydrogen. For example HCl, यहां पे 1 हाइड्रोजन दिख रहा है तो X की वैल्यू 1 हो गई। H2SO4, यहां पे 2 हाइड्रोजन दिख रहा है तो X की वैल्यू 2 हो गई। H3PO4, यहां पर आपको 3 हाइड्रोजन दिख रहा है तो X की वैल्यू 3 हो गई। तो एसिड में आपको रिप्लेसेबल हाइड्रोजन देखना है। अब बेस की बात करें, फॉर बेस, बेस में क्या होता है? तो बेस के अंदर X का मतलब होता है number of OH group. For example NaOH, आपने देखा सिंगल OH है तो X की वैल्यू 1 हो गई। CaOH का होल ट्वाइस, आपने देखा डबल OH तो X की वैल्यू 2 हो गई। तो आप जब भी X निकालोगे तो X या तो आप किसी आयन से निकालोगे या किसी कंपाउंड से निकालोगे, सॉल्ट से निकालोगे, एसिड या बेस से निकालोगे, सबके लिए मैंने आपको बता दिया। अब अगर मान लो आपसे बोला कि सल्फ्यूरिक एसिड जो है H2SO4, इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास है 98, इसका इक्विवेलेंट मास बताओ। तो सल्फ्यूरिक एसिड का इक्विवेलेंट मास निकालना है तो आपने क्या करा, आपने लिया E बराबर molecular mass divided by X। Molecular mass है 98 डिवाइडेड बाय X, X मतलब होगा नंबर ऑफ हाइड्रोजन, कितने हाइड्रोजन है 2, तो आंसर आ गया 49। ये कहलाता है equivalent mass. One more example, NaOH, इसका मॉलिक्यूलर मास है 40, आपको इसका इक्विवेलेंट मास बताना है तो आप क्या करोगे, equivalent mass is equals to molecular mass divided by X। Molecular mass 40 है, बेस के लिए X होता है नंबर ऑफ OH, कितने OH है, 1 है तो डिवाइडेड बाय 1, आंसर आ गया 40। बच्चों आया समझ में? बहुत सिंपल है। चलो एक और एग्जांपल देता हूं। अगर आपसे बोला Al+3 ion का एटॉमिक मास है 27, इक्विवेलेंट मास बताओ। तो इक्विवेलेंट मास निकालने के लिए जो भी आपको ग्राम एटॉमिक मास दिया जाएगा डिवाइडेड बाय x करना, तो ग्राम एटॉमिक मास 27 है और x का मतलब होता है चार्ज, कितना चार्ज है +3, प्लस हो या माइनस हो मुझे तो 3 चाहिए, तो डिवाइडेड बाय 3 आ जाएगा, तो इसका आंसर आ गया 9। तो एल्यूमिनियम का इक्विवेलेंट मास आ गया 9। तो बच्चों ये इक्विवेलेंट मास निकालने का पहला कॉन्सेप्ट है। I hope आप लोगों को समझ में आया हो, अगर नहीं भी समझ में आया तो कमेंट कर सकते हैं या फिर एक बार दोबारा रिवाइज करके इसको देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए तो इतना आप लोगों ने कैलकुलेट कर लिया। अब मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, उसके बाद मैं बढ़ता हूं आगे। बहुत स्पेशल टॉपिक है इक्विवेलेंट मास से रिलेटेड। देखो मेरा आपको जो क्वेश्चन है वो ये है कि CaOH का whole twice, that is calcium hydroxide, ठीक है। इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का ग्राम मॉलिक्यूलर मास होता है 74 होता है। आपको इसका इक्विवेलेंट मास निकालना है और निकालकर अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में जाके जल्दी कमेंट करो। जब तक हम बढ़ते हैं आगे हमारे इक्विवेलेंट मास के नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर। देखो बच्चों, आपको इक्विवेलेंट मास निकालने के लिए कुछ अलग अलग फॉर्मूले यूज करना होता है, जैसे फ्रॉम मेटल क्लोराइड। बेटा मेटल क्लोराइड में होता है मेटल और उसके साथ होते हैं कुछ chlorine, like X number of chlorine. तो मेटल क्लोराइड में सिर्फ दो ही चीजें हैं, एक है मेटल और दूसरा है क्लोरीन, ठीक है। अगर आपको मेटल क्लोराइड से इक्विवेलेंट मास निकालना है तो किसका निकालोगे? क्लोरीन का तो फिक्स होता है 35.5, किसका निकालोगे? मेटल का। कैसे निकालोगे? Equivalent mass of metal is equals to given mass of metal upon mass of chlorine multiply by 35.5। तो ये इसका पहला फॉर्मूला है, क्योंकि मेटल क्लोराइड में दो ही चीजें हैं, एक मेटल और एक क्लोरीन। तो मेटल का मास डिवाइडेड बाय क्लोरीन का मास इस कंपाउंड में मल्टीप्लाई बाय 35.5। कभी कभी मास पे बात नहीं करते तो उसके साथ जब मास नहीं दिया जाता तो क्या करते हैं, आपको अगर इक्विवेलेंट मास निकालना है मेटल का तो आप लोगे mass of metal divided by volume of chlorine gas इंटू 11.2, क्योंकि क्लोरीन का इक्विवेलेंट वॉल्यूम होता है 11.2। I hope आपको ये बात समझ में आ गई। और एक और जरूरी बात, अगर आपको मेटल क्लोराइड में मेटल का मास दिया, मान लो उसने बोला कि मेटल क्लोराइड है 100 ग्राम जिसमें मेटल है 20 ग्राम, तो भैया 100 में से अगर 20 ग्राम मेटल है तो बाकी का 80 क्या है? तो बाकी का 80 है क्लोरीन। तो बच्चों इस बात का ख्याल रखना, मेटल क्लोराइड में आपको मेटल का और पूरे कंपाउंड का मास देगा, आप क्लोरीन का मास निकाल लेना, उसके बाद क्लोरीन का जो भी मास आएगा इस फॉर्मूले में रखना, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ये मेटल क्लोराइड था। अब मेटल क्लोराइड के बाद मेटल ऑक्साइड से भी इक्विवेलेंट मास निकालने को देगा, तो मेटल ऑक्साइड में मेटल के साथ कुछ नंबर में ऑक्सीजन है, यहां हम लोग निकालेंगे इक्विवेलेंट मास अगेन किसका? मेटल का। तो मेटल का इक्विवेलेंट मास निकालना है तो मास ऑफ मेटल जो दिया जाएगा divided by mass of oxygen, ये भी गिवन होगा, मल्टीप्लाई बाय ऑक्सीजन का equivalent mass that is 8, क्योंकि हम मेटल ऑक्साइड से इक्विवेलेंट मास निकाल रहे हैं। इसी तरह से मेटल हाइड्राइड भी दिया जाएगा, मेटल हाइड्राइड में मेटल के साथ कुछ हाइड्रोजन है, आपको इक्विवेलेंट मास निकालना है अगेन किसका? मेटल का। हाइड्रोजन का तो फिक्स होता है ना यार, 1.008। कैसे निकालोगे? Equivalent mass of metal is equals to mass of metal divided by mass of hydrogen into 1.008। आप इसे 1.008 लिख तो रहे हो, लेकिन एक्चुअल में जब कैलकुलेशन करो 1 मान के करना, आपका काम और आपका टाइम दोनों बचेगा, और याद रखना आपका काम परफेक्ट होगा। तो ये मेटल हाइड्राइड है। और बच्चों एक बात का ध्यान रखना, अगर हम बात करें इक्विवेलेंट वॉल्यूम, इक्विवेलेंट वॉल्यूम जो ऑक्सीजन का होता है वो होता है 5.6 लीटर। इक्विवेलेंट वॉल्यूम जो हाइड्रोजन का होता है वो होता है 11.2 लीटर, और इक्विवेलेंट वॉल्यूम क्लोरीन का जो होता है वो होता है अगेन 11.2 लीटर। तो इन सब में सबसे कम इक्विवेलेंट वॉल्यूम किसका है? तो ये है ऑक्सीजन का। आप ये तीनों फॉर्मूले नोट करो, क्योंकि आपको ज्यादातर बुक्स में, ज्यादातर एग्जाम्स में इन तीनों फॉर्मूले पे क्वेश्चन मिलता है, तो जल्दी से नोट करो। तो होपफुली आप लोगों ने तीनों फॉर्मूले नोट करे हो एंड I hope आपको इक्विवेलेंट मास क्लियर हो गया हो। इसमें एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको बता रहा हूं। अगर आपको एटॉमिक वेट या एटॉमिक मास निकालना है और आपके पास x है, x का मतलब आप जानते हो, x का मतलब होता है वैलेंसी ऑफ आयन या फिर बेसिसिटी ऑफ एसिड, मतलब एसिड के पास कितने हाइड्रोजन है, या फिर Acidity of base, मतलब बेस के पास कितने OH है, ये मैंने आपको बताया था। अगर आपको x की वैल्यू क्लियर है और आपने उस x की वैल्यू में इक्विवेलेंट मास का मल्टीप्लाई कर दिया तो आपके पास एटॉमिक मास आ जाएगा। ये फॉर्मूला भी हमारे लिए काफी ज्यादा जरूरी है, सिंपल है लेकिन जरूरी है। तो बच्चों आज के लेक्चर को आप लोग बार बार रिपीट करके देखो, अगर हो सके अपने नोट्स में इसे नोट करो और अगर वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। किसी भी तरह की क्वेरी के लिए कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। That's all for today and thank you very much.
You're the better ones, you can look down.